कि जहिंद नमस्कार सभी को मैं आज मैं सिर्फ एक बात करने के लिए आया हूं उसको द्यान से सुनना और सभी लोगों को शेयर करना बात यह है कि हम इस सा रहे हैं इकीस बाइस तेश को तीन दिन के लिए जैपुर उनका दोरा है और उस दोरे में हमें एक ब्रोध परदस्न करना है बिना कुछ बोले कि उन तक हमारी आवास मोचाणी है नियाई के लिए जो अनुपाल का केस है इसके लिए सीवी जाच के लिए और वसुंद्रा को हटाने के लिए अब आप लोग बोलोगे कैसे पहुंचेंगे तो उसका सिर्फ विरोध का तरीका यह की चीज होगा जहां रैली करते हैं वहां आप लोगों को एक काली टी-शर्ट या काली टोपी जो भी सिर्फ पैरना और वहां खड़े हो जाना यह चीज निया होती तो कोई काला रोमाल वहां तक पहुंच भी जाएगी और उनको पतार चल जाएगा हम लोग क्या चाहते हैं रही पारटी की पारटी का मैंने गोष्णा कर दी है और उसका निर्मान जरूर होगा ना कांगरेश ना बीज़ेपी नहीं आएगी इसलिए मैंने यूटूब चैनल भी बनाएं आप लोगों को रिक्वेस्ट कर रहा हूं बार बार इससे जुड़ो क्योंकि मीडिया कभी सच्छा ही दिखाएगी उस सरकार की गुलाम बन जाती है जो सरकार होती है उसी की मुठीम चलती है तो जो भी अन्याय आता है इसके कवाज उठाते हैं इस चैनल पर तो इस चैनल से जुड़ो सब्सक्राइब करो इससे जो भी पूंचलना जिसको नहीं आता है जो पड़े लिखें लोग बताओ कुछ नहीं कर सकते हैं तो कम चकम यह नो लेस्तों दो आप लोग दूसरी आपको दिल में यहार होगा कि हम इ जिसमें आप लोगों को करना कुछ नहीं सिर्फ पहुंचना है ज्यादा तादात में होंगे वहां नारे भगेवरा भी लगाएंगे जो हमें पुछित समझेगे वह कारवाई आगे करेंगे लेकिन बैस यह करना है आज के लिए इतना ही प्लानिक को ध्यान से रखना आगे जो 22 का मारा अंदोलन हो रहा है उसका में बता देंगे लेकिन 21 को यह दिखाना है 22 को हम मासा में लो जाएंगे अगर कोई सहमेंति बनती है भारता चल रही है भी वह सरकार के साथ तो फिर मैं आगे वीडियो बनाके और उसी जानकरी आप लोगों देदेता हूं लेकिन इस के लिए इतना ही जय हिन जय भारत